नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र पाल स्वागत करता हूं आप सभी का D.S.P Coaching centre में। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ REASONING के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो एसएससी में बार बार पूछे गए हैं, यानी एसएससी में 2006 से 2018 तक ज़्यादा से ज़्यादा रिपीट हुए हैं। देखिए सभी क्वेश्चन हमने श्रृंखला परीक्षण के लिए हैं, यानी SERIES TEST के सभी क्वेश्चन हमने सेलेक्ट किए हैं जो SSC MTS, SSC CHSL, SSC CGL, SSC CPO, SSC GD सभी में पूछे गए हैं 2018 तक। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए हमारा, एक हमें सीरीज दी गई है, यानी कि एक श्रृंखला दी गई है 19, 9, 28, 37, 65। अब 65 के बाद क्या आएगा, इसमें हमें एक लॉजिक ढूंढना पड़ता है, यानी कि ये सीरीज किस प्रकार से आगे बढ़ रही है। देखिए 19 के बाद 9, 9 के बाद 28, 28 के बाद 37, 37 के बाद 65, अब 65 के बाद क्या आएगा। देखिए इस सीरीज वाले क्वेश्चंस में यानी श्रृंखला वाले प्रश्नों में एक लॉजिक छुपा होता है जो कि हमें पता करना होता है कि इस सीरीज गुणा करने से आगे जा रही है कि भाग करने से आगे जा रही है कि जोड़ने से आगे जा रही है कि घटाने से, कि हमें वर्ग करना पड़ेगा कि हमें इसका घन करना पड़ेगा। ये सभी लॉजिक इसमें छुपे होते हैं जो कि हमें मालूम करना होता है। देखिए हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा और अच्छे से समझ में आ जाएगा। और देखिए आप अपनी कॉपी और पेन निकाल लीजिए और सारे क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए, क्योंकि सभी सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं और ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम में पूछे गए हैं। देखिए यदि हम 19 में 9 को जोड़ेंगे, यानी 19 और 9 जोड़ेंगे तो हमारा 28 आ जाएगा, और हम 9 में 28 जोड़ेंगे तो हमारा 37 आ जाएगा, और 37 में हम 65 जोड़ेंगे तब हमारा आंसर आ जाएगा, यानी 102 आ जाएगा। आपको समझ में आया? देखिए समझते हैं। देखिए सीरीज हमें दी गई है 9, 19, 9, 28, 37, 65। अब इसके आगे क्या आएगा ये हमें बताना है। देखिए यदि हमने 19 में 9 ऐड किया तो हमारा 28 आया, और 9 में 28 ऐड किया हमने तो हमारा 37 आया। यानी एक पीछे वाली संख्या हम आगे वाली में ऐड करते हैं तो हमारे अगली संख्या हमारी निकल के आती जा रही है। देखिए हम 28, 9 में 28 ऐड किया तो 37 आया, 28 में 37 ऐड किया तो हमारा 65 आया। अब हम 37 में 65 ऐड करेंगे यानी जोड़ेंगे तो हमारा आ जाएगा 102। ये हो जाएगा हमारा right answer option number C. उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस सीरीज वाले क्वेश्चन हमें ऐसे ही सॉल्व करने होते हैं, यानी हमें लॉजिक ढूंढना पड़ता है, लॉजिक पता करना पड़ता है कि इसमें यानी सीरीज आगे चल रही है तो उसमें क्या लॉजिक लगा है, यानी किस लॉजिक से आगे बढ़ रही है, केवल हमें ये पता करना होता है। यदि आप ये पता करने लगे यानी आप अपने इसमें आपने दिमाग लगा लिया तो आप सीरीज वाला क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर लोगे। आपके एग्जाम में पूछा जाता है, कभी भी नहीं छूटेगा आपसे, केवल इस पे आप प्रैक्टिस करना बस। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। देखिए श्रृंखला दी गई है हमें, देखिए उनचास, छियालीस, तैतालीस, चालीस, चौंतीस। अब इसमें आप दिमाग लगाइए, इसमें क्या लॉजिक छुपा हुआ है। देखिए बहुत ईजी क्वेश्चन है, वैसे कई लोगों को देखते ही आ गया होगा। देखिए उनचास में से तीन माइनस किया छियालीस आया, छियालीस में से तीन माइनस किया तैतालीस आया, यानी इसमें हर नंबर में से तीन को घटाया गया है, इसके बाद वो आगे लिखा गया है। देखिए जैसे कि हम सीरीज लिखते हैं उनचास, छियालीस, तैतालीस, चालीस, इसके बाद डैश चौंतीस। देखिए उनचास में से हमने तीन घटा दिया तो हमारा छियालीस आ गया। अब हम छियालीस में से तीन घटाएंगे तो हमारा तैंतालीस आ जाएगा। अब तैंतालीस में से तीन घटाएंगे तो चालीस आ जाएगा। अब हम चालीस में से तीन घटाएंगे तो कितना आ जाएगा हमारा सैंतीस। सैंतीस में से हम तीन घटाएंगे तो आ जाएगा हमारा चौंतीस। यानी सीरीज आगे बढ़ रही है, प्रत्येक नंबर में से तीन माइनस हो रहा है और वो माइनस होकर जितना बच रहा वो आगे लिख दिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सैंतीस। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिए सत्रह सौ अट्ठाईस, आठ सौ चौंसठ, चार सौ बत्तीस, दो सौ सोलह, ये एक हमें सीरीज दी गई है, यानी कि एक श्रृंखला दी गई है। इसमें देखिए सत्रह सौ अट्ठाईस के बाद आठ सौ चौंसठ आया हमारा, फिर चार सौ बत्तीस आया, फिर दो सौ सोलह आया। देखिए यदि हम चार सौ सॉरी सत्रह सौ अट्ठाईस को हम आधा करेंगे, यानी इसको हम दो से भाग देंगे तो हमारा आठ सौ चौंसठ आ जाएगा। चलिए भाग देकर देखते हैं। सत्रह सौ अट्ठाईस में यदि हम दो से भाग देंगे तो दो अट्ठे सोलह, दो छक्के बारह, दो चौको आठ, हाँ आठ सौ चौंसठ आ गया, नेक्स्ट नंबर आ गया। अब जो आठ सौ चौंसठ में हम दो का भाग देंगे तो दो चौको आठ, दो तीन छः, दो दूनी चार, हमारा नेक्स्ट नंबर आ गया। इसी प्रकार जब हम दो सौ सोलह में भाग देंगे तो हमारा नेक्स्ट नंबर आ जाएगा, दो से भाग देंगे क्योंकि इसी प्रकार से हमारी सीरीज आगे चल रही है। देखिए दो सौ सोलह में हम दो से भाग देंगे, दो एकम दो, जीरो, दो अट्ठे सोलह, यानी एक सौ आठ, तो आंसर हो जाएगा हमारा एक सौ आठ। अब हम एक और आगे पूछता तो हम एक सौ आठ में दो का भाग दे देते, यानी ये सीरीज प्रत्येक नंबर में दो से डिवाइड हो रहा तो हमें नेक्स्ट नंबर मिल रहा है। इस प्रकार से ये सीरीज हमारी आगे चल रही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ आठ। देखिए SSC CHSL छः मई दो हज़ार अठारह को जो SSC CHSL का पेपर हुआ था उसमें ये पूछा गया था टायर फर्स्ट में।
देखिए प्रथम पाली यानी फर्स्ट शिफ्ट का ये क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आने वाले आपके SSC MTS एग्जाम जैसे 5 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है, आपका भी SSC GD का एग्जाम होगा, उनके लिए ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ कि सारे क्वेश्चन को आप नोट कर लें, और यदि किसी क्वेश्चन में आपको डाउट हो, ठीक से समझ में ना आए, तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। वैसे तो आपको ये मौका नहीं देंगे हम कि आपको समझ में ना आए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। देखिए सीरीज दी गई है हमें 46, 41, 35, 30, इसके बाद डैश 19, 13। अब हमें बताना है कि इसमें ये सीरीज किस प्रकार से आगे बढ़ रही है, इसमें क्या लॉजिक लगा है। देखिए हम यहाँ पे एक बार सीरीज लिखते हैं, 46, 41, 35 के बाद 30, इसके बाद डैश, यहाँ पे बताना है इसके बाद क्या आएगा। फिर देखिए हमें दिया गया 19, फिर दिया गया हमें 13। देखिए इसमें क्या लॉजिक लगा, 46 से 41 हुआ, 41 से 35 हुआ, 35 से 30 हुआ, 30 से क्या होगा, इसके बाद उन-, 19 हुआ, 19 के बाद हमारा 13 हुआ। देखिए 46 से 41 हुआ, यानी इसमें 5 घटाया गया, यानी माइनस पाँच किया गया, तभी तो 41 आया। अब 41 से 35 हुआ, यहाँ पे कितना घटा, यहाँ पे 6 घटा, 41 से 35 हुआ, यहाँ पे 6 घटा। अब 35 से देखिए हमारा 30 हुआ, फिर से 5 घटा। देखिए इस सीरीज में क्या हो रहा है, यानी ये सीरीज जो आगे चल रही है, पहले इसमें 5 घट रहा है, इसके बाद 6 घट रहा है, फिर 5 घट रहा है, इसके बाद 6 घट रहा है। तो देखिए पहले हमने 5 घटाया तो 41 हुआ, इसके बाद हमने 6 घटाया तो 35 हुआ, इसके बाद हमने 5 घटाया तो 30 हुआ। इस प्रकार से हम 30 में से अब कितने घटाएंगे, 6 घटाएंगे, क्योंकि पहले 5 फिर 6, पहले 5 फिर 6, यानी घट रहा है। तो ती-, 30 में से हम 6 घटा देंगे, कितना आ जाएगा यहाँ पे हमारा 24, 24 हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अब देखिए हमने 6 घटा लिया, अब 24 में से हम 5 घटाएंगे तो हमारा 19 आ जाएगा, अब 19 में से हम 6 घटा देंगे तो हमारा 13 आ जाएगा। देखिए इस प्रकार आंसर हो जाएगा इसका हमारा ऑप्शन नंबर बी। देखिए SSC CHSL 6 मई 2018 को ये पूछा गया था फर्स्ट पाली में। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, फाइव वाला क्वेश्चन देखिए, सीरीज दी गई है 14, 17, 21, 24, 28, 31। देखिए एक बार हम सीरीज को नोट करते हैं। देखिए 14, 17, 21, 24, 28, 31। अब इसके बाद हमें बताना है कि क्या आएगा। देखिए ये सीरीज इस प्रकार चल रही है। देखिए 14 से 17, 17 से 21, 21 से 24, 24 से 28, 28 से 31। अब देखिए 14 से 17 हुआ, चौदह से सत्रह हुआ, इसमें कितना ऐड हुआ? तीन। अब सत्रह से इक्कीस हुआ, कितना ऐड हुआ? चार। इक्कीस से चौबीस हुआ, कितना ऐड हुआ? तीन। अब देखिए चौबीस से अट्ठाईस हुआ, कितना ऐड हुआ? चार। यानी देखिए पहले तीन ऐड हो रहा, फिर उसके बाद चार ऐड हो रहा, तीन फिर चार, तीन फिर चार, इस प्रकार से हमारी सीरीज आगे तक चल रही है, यानी आगे बढ़ती जा रही है। इसी प्रकार से हम देखिए फिर ऐड करेंगे, यहाँ पे चार ऐड हो गया तो हो गया अट्ठाईस, अट्ठाईस के बाद अब देखिए तीन ऐड हो जाएगा तो हो गया हमारा इकतीस। अब इकतीस में हम चार ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा पैंतीस, हमारा हो जाएगा पैंतीस। तो पैंतीस ऑप्शन नंबर सी पैंतीस है जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ये CHSL का क्वेश्चन है 2018 का, यानी सभी वही क्वेश्चन है इसमें सीरीज वाले यानी श्रृंखला परीक्षण वाले हैं जो SSC CHSL 2018 के पेपर में पूछे गए हैं। ये आपकी MTS और SSC GD के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आप वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, पूरा कॉन्सेप्ट ध्यान से समझना कि लॉजिक किस प्रकार से काम करता है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए सीरीज दी गई है एक सौ आठ, एक सौ चार, सौ, छियानवे, बानवे। ये तो वैसे आपको देखते ही पता चल गया होगा इसमें क्या हो रहा, चार माइनस हो रहा प्रत्येक नंबर में से। देखिए एक सौ आठ में से चार माइनस किया एक सौ चार आया, एक सौ चार में से चार माइनस किया सौ आया, सौ में से चार माइनस किया छियानवे आया, छियानवे में से चार माइनस किया बानवे आया। अब बानवे में से हम चार माइनस कर देंगे तो आ जाएगा हमारा अठासी। Option number A will be right answer of this question. देखिए केवल दिमाग का काम है, आपको दिमाग लगाना है कि इसमें क्या लॉजिक लगा है, कि सीरीज किस प्रकार से आगे चल रही है। इसके बाद आप आसानी से क्वेश्चंस बना लोगे, क्योंकि देखिए REASONING बहुत ही सिंपल सब्जेक्ट है। यदि आपको अच्छे से लॉजिक आपका अच्छा है, आईक्यू अच्छा है आपका, यानी आपकी समझने की कैपेसिटी अच्छी है, तो आप REASONING में फुल में फुल मार्क्स ला सकते हो। देखिए CHSL 2018 का क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो आप हमें कमेंट जरूर करना। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, नौ के बाद देखिए तेरह, अठारह, चौबीस, इकतीस हमें सीरीज दी गई है। अब इस सीरीज में क्या लॉजिक लग रहा है हमें वो देखना है। देखिए नौ, नौ के बाद तेरह, तेरह से अठारह, फिर चौबीस, फिर इकतीस, फिर हमें बताना है कि क्या आएगा। देखिए नौ से तेरह हुआ यानी चार जोड़ दिया, तेरह से अठारह हुआ पाँच जोड़ दिया, अठारह से चौबीस हुआ छः जोड़ दिया, चौबीस से इकतीस हुआ सात जोड़ दिया। देखिए इसमें चा, पहले चार जोड़ रहा है, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, यानी चार से बढ़ता चला जा रहा है। हमारी सीरीज है वो चार से बढ़ती चली जा रही है, यानी पहले चार ऐड किया, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात। अब इसके बाद कितना ऐड करेंगे हम, आठ।
इकतीस में हम आठ ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा उनतालीस। ये हो जाएगा राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर एक उनतालीस। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि हम SSC MTS का सॉल्यूशन भी लाएं, जो SSC MTS में REASONING के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो हमें कमेंट में ज़रूर बताना, हम आपको प्रैक्टिस सेट ज़रूर लाएंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। देखिए क्वेश्चन नंबर आठवां, देखिए सीरीज हमें दी गई है एक सौ बानवे, एक सौ छियासी, एक सौ अस्सी, एक सौ चौहत्तर, फिर डैश, फिर एक सौ बासठ, ये किस प्रकार से चल रही है हमारी। देखिए सीरीज एक बार हम लिख लेते हैं एक सौ बानवे, इसके बाद एक सौ छियासी, एक सौ अस्सी, एक सौ चौहत्तर, फिर देखिए एक सौ बासठ। अब देखिए एक सौ बानवे से एक सौ छियासी हुआ, फिर एक सौ छियासी से एक सौ अस्सी हुआ, एक सौ अस्सी से एक सौ चौहत्तर, एक सौ चौहत्तर से एक सौ बासठ। हमें यहाँ पे बताना है कि एक सौ चौहत्तर के बाद क्या आया, फिर इसके बाद एक सौ बासठ हुआ। देखिए एक सौ बानवे में से यदि हम छः को घटा दें तो एक सौ छियासी आ जाएगा, एक सौ छियासी में यदि हम छः को घटा दें तो एक सौ अस्सी आ जाएगा, एक सौ अस्सी में से हम छः को घटा दें तो एक सौ चौहत्तर आ जाएगा, यदि हम एक सौ चौहत्तर में से छः को घटा दें तो कितना आएगा हमारा एक सौ अड़सठ। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एक सौ अड़सठ, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यानी जो हमारी सीरीज आगे चल रही है, आगे बढ़ रही है, उसमें माइनस छः हो रहा है, यानी प्रत्येक नंबर में से हम छः घटा रहे हैं तो हमें नेक्स्ट नंबर मिलता है, मिल रहा है। देखिए एक सौ बासठ में से हम सॉरी एक सौ चौहत्तर में से हम छः घटा देंगे तो हमारा एक सौ अड़सठ राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए हमें श्रृंखला दी गई है नौ से अट्ठाईस, अट्ठाईस से छियासी, छियासी से दो सौ इकसठ, दो सौ इकसठ से सात सौ सतासी। अब इसमें हमें लॉजिक ढूंढना है कि ये जो ये श्रृंखला है किस प्रकार से आगे बढ़ रही है। देखिए यदि इसमें हम जोड़ते हैं, नौ में हम अट्ठाईस जोड़ेंगे क्या हमारा छियासी आएगा? नहीं आएगा, क्योंकि आप एक दिमाग लगाइए, सीरीज को आप पहले गौर से देखिए कि जो अगला वाला नंबर है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ रहा, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ रहा, तो समझ जाना कि या तो इसका वर्ग होगा या इसका क्यूब होगा या फिर इसमें मल्टीप्लाई हुआ होगा, क्योंकि ये जोड़ने से और घटाने से आपका बिल्कुल नहीं आएगा। क्योंकि देखिए जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं वो हमें बड़ी से बड़ी संख्या दी गई है, क्योंकि आप सीरीज को ही देखिए कि नेक्स्ट वाला नंबर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ रहा है। देखिए पहले नौ नौ से अट्ठाईस हुआ, अट्ठाईस से छियासी हुआ, छियासी से दो सौ इकसठ हुआ, दो सौ इकसठ से सात सौ सतासी हुआ, अब सात सौ सतासी से भी बड़ा नंबर आएगा। तो देखिए क्या करेंगे हम इसमें, देखिए नौ में हम तीन का करेंगे गुणा और एक जोड़ देंगे, तो नौ तीन सत्ताईस और एक अट्ठाईस आ गया हमारा। अब इसी प्रकार देखिए अट्ठाईस में हम तीन का गुणा करेंगे वह दो जोड़ देंगे, क्योंकि देखिए मेरे ख्याल से इसमें जो लॉजिक लग रहा है वो तीन का तो प्रत्येक में गुणा हो रहा है, यानी हर नंबर में तीन का गुणा हो रहा है, लेकिन जो जोड़ जो ऐड हो रहा वो संख्या बढ़ती जा रही। देखिए पहले वाले में नौ में हमने तीन का गुणा किया, एक जोड़ दिया अट्ठाईस। अब दूसरे वाले में हम अट्ठाईस का तीन, अट्ठाईस में तीन का गुणा करेंगे वो दो जोड़ देंगे। अट्ठाईस से होता है हमारा, अट्ठाईस से होता है हमारा चौरासी। देखिए चौरासी प्लस दो तो हो जाएगा हमारा छियासी। देखिए इसमें ये लॉजिक काम कर रहा है, यानी कि तीन से गुणा हो रहा और इसके बाद एक से लेकर इसमें ऐड हो रहा है, यानी कि इसमें हम नंबर जोड़ रहे हैं। देखिए पहले हमने एक जोड़ा था, अब हम दो जोड़ दिया, इसके बाद हम तीन जोड़ेंगे। श्रृंखला हमारी इस प्रकार से चल रही है। देखिए छियासी में हम तीन का करेंगे गुणा, देखिए छियासी में तीन का करेंगे गुणा और हम तीन जोड़ देंगे तो हो जाएगा हमारा दो सौ इकसठ। अब हम दो सौ इकसठ में तीन का करेंगे गुणा और अब हम चार जोड़ देंगे। इसी प्रकार आ जाएगा हमारा सात सौ सतासी। हम सात सौ सतासी में करेंगे तीन का गुणा। देखिए यहाँ पे हम साफ कर लें, फिर इसके बाद हाँ देखिए सात सौ सतासी, सात सौ सतासी लिखा, हाँ सात सौ सतासी में हम तीन का करेंगे गुणा। देखिए तीस सात इक्कीस की एक, हाँ से लाइन दो, तीन आठ चौबीस और दो छब्बीस की छः, हाँ से लाइन दो, तीस सात इक्कीस, इक्कीस बाईस तेईस, और इसमें हम कितना जोड़ देंगे, पाँच जोड़ देंगे, तो कितना आ जाएगा हमारा दो हज़ार तीन सौ छियासठ। ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर। देखिए ऑप्शन नंबर ए। देखिए किसी किसी क्वेश्चन में हमें थोड़ा लंबा सॉल्यूशन करना पड़ता है, यानी कि लंबा कैलकुलेशन करना पड़ता है, क्योंकि यदि बड़ी वाली संख्या हो तो आपको ये आसानी से समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ। देखिए सीरीज हमें दी गई है एक सौ बावन, एक सौ चौंसठ, एक सौ छिहत्तर, एक सौ अठासी, दो सौ बारह। अब इसमें हमें पता करना है कि ये किस प्रकार से आगे बढ़ रही है। देखिए एक सौ बावन से एक सौ चौंसठ हुई। देखिए यहाँ पे हम सीरीज लिख लेते हैं और अच्छे से समझ में आएगा आप लोगों को। एक सौ बावन, एक सौ चौंसठ, एक सौ छिहत्तर, एक सौ अठासी, इसके बाद देखिए एक सौ अठासी के बाद डैश, यहाँ पे हमें बताना है कि क्या आएगा, वो दो सौ बारह। अब आप दिमाग लगाइए सीरीज किस प्रकार से बढ़ रही है। देखिए एक सौ बावन से एक सौ चौंसठ हुआ तो कितना ऐड हुआ होगा, बारह। फिर देखिए एक सौ चौंसठ से एक सौ छिहत्तर हुआ तो कितना ऐड हुआ, बारह। देखिए एक सौ छिहत्तर से एक सौ अठासी बारह। अब इसी प्रकार से एक सौ अठासी में हम बारह जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, एक सौ अठासी में हम बारह जोड़ देंगे कितना आ जाएगा हमारा, दो सौ। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए हम दो सौ में बारह जोड़ देंगे तो आ जाएगा हमारा दो सौ बारह। यानी जो ये सीरीज बढ़ रही है, मतलब हर नंबर में बारह यदि हम ऐड कर रहे हैं तो हमें नेक्स्ट वाला नंबर मिल रहा है। यदि हम दो सौ बारह है, हम नेक्स्ट वाला नंबर चाहिए, इसमें हम बारह ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा दो सौ चौबीस। इसी प्रकार आप देखिए एक सौ अठासी, एक सौ अठासी में यदि हम बारह ऐड कर देंगे कितना आ जाएगा हमारा दो सौ, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए श्रृंखला दी गई है हमें सत्रह उन्नीस बाईस चौबीस सत्ताईस, यानी देखिए सत्रह सत्रह से उन्नीस हुआ, उन्नीस से बाईस, बाईस से चौबीस, बाईस से सत्ताईस, इस श्रृंखला किस प्रकार बढ़ रही है। देखिए यदि हम श्रृंखला लिख लेते हैं पहले सत्रह उन्नीस बाईस चौबीस सत्ताईस। अब आप इसमें लॉजिक ढूंढिए कि ये किस प्रकार से आगे तक जा रही है। देखिए सत्रह से उन्नीस हुआ, यानी कितना ऐड किया हमने, चार ऐड किया। सत्रह से उन्नीस हुआ, सॉरी इसमें दो ऐड किया। इसके बाद उन्नीस से बाईस हुआ, कितना ऐड किया हमने, तीन ऐड किया। अब देखिए बाईस से चौबीस हुआ, कितना ऐड किया हमने, दो ऐड किया। अब चौबीस से सत्ताईस हुआ, कितना ऐड किया, तीन ऐड किया। यानी इसमें जो लॉजिक लग काम कर रहा, यानी पहले हम दो ऐड कर रहे हैं, इसके बाद तीन ऐड कर रहा है, इसके बाद दो फिर तीन, यानी इस प्रकार से ही हमारी श्रृंखला आगे बढ़ रही है। पहले दो जोड़ेंगे फिर तीन, फिर दो फिर तीन। इसी प्रकार हमने तीन जोड़ दिया, अब हम दो जोड़ेंगे सत्ताईस में तो आ जाएगा हमारा उनतीस। ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर उनतीस। देखिए दोस्तों सभी क्वेश्चंस आप बिल्कुल ध्यान से समझना, वीडियो को स्किप मत करना, तभी आपको अच्छे से लॉजिक समझ में आ गया। यदि आप लॉजिक लगाने लगे तो आप REASONING का कोई भी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर लोगे। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, देखिए ट्वेल्व वाला क्वेश्चन। देखिए श्रृंखला दी गई है हमें चौदह अठारह इक्कीस पच्चीस अट्ठाईस। वैसे किसी किसी को देखते ही इसका आंसर आ गया होगा। देखिए फिर भी हम इसको सॉल्व करते हैं। देखिए चौदह अठारह इक्कीस पच्चीस अट्ठाईस। अब देखिए ये चौदह से अठारह हुआ, कितना ऐड हुआ इसमें, चार। अब देखिए अठारह से इक्कीस हुआ, कितना ऐड हुआ इसमें, तीन। इक्कीस से पच्चीस हुआ, कितना ऐड हुआ, चार। पच्चीस से अट्ठाईस हुआ, कितना ऐड हुआ, तीन। यानी आपको समझ में आ गया कि श्रृंखला किस प्रकार से चल रही है। पहले चार ऐड हो रहा, फिर तीन ऐड हो रहा, फिर चार ऐड हो रहा, फिर तीन ऐड हो रहा। अब यहाँ पे तीन ऐड हो गया, अब कितना ऐड करेंगे हम, चार। अट्ठाईस और चार कितना होता है हमारा, बत्तीस। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस। देखिए दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और यदि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम अगली वीडियो में SSC MTS का REASONING का प्रैक्टिस सेट ला रहे हैं और साथ में आपका मैथ का भी प्रैक्टिस सेट ला रहे हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।